वैज्ञानिकों ने रसायन शास्त्र को हमेशा परिवर्तन का विज्ञान कहा है। वस्तुएँ एक दूसरे से किस प्रकार से अभिक्रिया करती हैं और नए यौगिकों का निर्माण करती हैं, ये सब बातें वैज्ञानिकों के लिए एक पहेली बनी हुई हैं। अब तक तो आप जान गए होंगे कि रासायनिक अभिक्रियाओं में प्रारंभिक अभिकारकों में परिवर्तन आते हैं और वे नए यौगिकों का निर्माण करते हैं। परंतु वास्तव में रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है? चलिए एक उदाहरण देखते हैं। आज हम दो प्रकार के प्रयोग करने वाले हैं। इस पहले प्रयोग में हम पानी को उबालने वाले हैं। जैसे कि हम देख सकते हैं कि पानी का वाष्पीकरण होता है और उसकी भाप बन जाती है। वो द्रव से गैस में बदल जाता है। हमने ये पढ़ा है कि वे परिवर्तन जिसमें अभिकारकों की भौतिक अवस्था में परिवर्तन आता है, पर उनके रासायनिक संरचना में कोई परिवर्तन नहीं आता है, उन परिवर्तनों को भौतिक परिवर्तन कहा जाता है। आकार में परिवर्तन, प्रकार में परिवर्तन या फिर अवस्था में परिवर्तन, ये सारे आमतौर से भौतिक परिवर्तन के उदाहरण हैं। क्या आप अपने आसपास दिखने वाले उदाहरणों में से भौतिक परिवर्तन का कोई उदाहरण बता सकते हैं? लकड़ी को काटना, एल्यूमिनियम की पन्नी के टुकड़े करना, बर्फ़ का पिघलना, ये सारे भौतिक परिवर्तन के उदाहरण हैं। हमारे दूसरे प्रयोग में हम इस लोहे के कील को कुछ समय तक बाहर रखने वाले हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस पर थोड़ा-थोड़ा जंग लगना शुरू हो गया है। क्या यह भौतिक परिवर्तन है? जैसे कि हम सोच सकते हैं, चूँकि लोहे के कील का रूप बदल गया है, उसकी चमकीली बाह्य सतह अब बदलकर सुस्त लाल रंग की सतह बन गई है। यदि हम इस जंग को निकालकर देखें तो हम इसमें एक नई रासायनिक संरचना पाएँगे और हम देख सकते हैं कि वास्तव में इस प्रक्रिया में रासायनिक संरचना में परिवर्तन आया है। लोहे की कील आयन ऑक्साइड में बदल गई है। वो प्रक्रिया जिसमें किसी पदार्थ की रासायनिक संरचना बदल जाती है, उसे रासायनिक परिवर्तन कहा जाता है। रासायनिक परिवर्तन रासायनिक अभिक्रियाओं के कारण होता है, लेकिन भौतिक परिवर्तन में पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन आता है, लेकिन उसकी रासायनिक पहचान वही रहती है। रासायनिक परिवर्तन के फलस्वरूप एक नया यौगिक बन जाता है, जिसे मूल तत्वों पदार्थों में नहीं बदला जा सकता है। क्या आप अपने आसपास घटने वाले किसी रासायनिक परिवर्तन के बारे में सोच सकते हैं?
फलों का पकना, कागज़ का जलना, बेकिंग सोडा या विनेगर के साथ होने वाली अभिक्रिया, ये सारे रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण हैं। रासायनिक परिवर्तन अणु या परमाणु स्तर पर होता है। रासायनिक परिवर्तन के कारण नया पदार्थ निर्माण होता है। इस प्रकार रासायनिक परिवर्तन से नए अणु तैयार होते हैं, जो मूल तत्व से सर्वथा भिन्न होते हैं। इसके बारे में एक अन्य पद्धति से भी सोचा जा सकता है। रासायनिक परिवर्तन के साथ रासायनिक अभिक्रिया भी होती है। चलिए लोहे के कील की पानी और हवा के साथ किस प्रकार की अभिक्रिया होती है ये देखते हैं। लोहा अभिक्रिया करता है और उसके परिणाम स्वरूप आयरन ऑक्साइड निर्माण होता है। यदि हमें लिखना है लोहा अधिक हवा से प्राप्त होने वाला ऑक्सीजन बराबर आयरन ऑक्साइड, तो रसायन की भाषा में उसे इस प्रकार लिखा जाएगा 4Fe अधिक 3O2 अभिक्रिया होकर 2Fe2O3। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस प्रक्रिया में एक नए पदार्थ आयरन ऑक्साइड का निर्माण हुआ है। इसे परिणाम या उत्पाद के रूप में बाण के दाहिनी ओर लिखा जाएगा। बाईं ओर वे अभिकारक होते हैं जिनमें एक साथ आकर अभिक्रिया होती है, जिसके परिणाम स्वरूप उत्पाद प्राप्त होता है। बाण अभिक्रिया के उत्पाद की ओर निर्देश करता है। हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि रासायनिक वैज्ञानिक बाण का उपयोग रासायनिक अभिक्रिया घटी है ये दिखाने के लिए करते हैं। हम भौतिक और रासायनिक परिवर्तन में अंतर किस प्रकार बता सकते हैं? सबसे पहले हम संकेत की ओर देखेंगे कि क्या कोई रासायनिक परिवर्तन हुए हैं। रासायनिक अभिक्रियाओं में उष्णता या फिर ऊर्जा या तो छोड़ी जाती है या फिर अवशोषित होती है। इन अभिक्रियाओं द्वारा गैस, गंध, आवाज या फिर प्रकाश का निर्माण होता है। यदि हमें इस प्रकार के कोई संकेत या लक्षण नहीं दिखाई दिए तो हमें समझ जाना चाहिए कि शायद भौतिक परिवर्तन हुआ होगा। हमें इस बात का सदैव ध्यान रखना चाहिए कि भौतिक परिवर्तन द्वारा पदार्थ के रूप में आकस्मिक बदलाव आ सकते हैं। इसका अर्थ रासायनिक परिवर्तन हुआ है ऐसा लेना सर्वथा अनुचित है। उदाहरण के लिए पानी का भाप में बदल जाना, इससे गैसीय अवस्था में पानी प्राप्त होता है, पर इस प्रक्रिया में किसी भी प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया नहीं हुई है। कभी-कभी ये कहना मुश्किल होता है कि ये रासायनिक परिवर्तन है या भौतिक परिवर्तन है। जैसे जब हम पानी में शक्कर को घोलते हैं, ये एक भौतिक परिवर्तन होता है। शक्कर की अवस्था भले ही बदल जाती है, परंतु वो रासायनिक दृष्टि से समान ही रहती है। सुक्रोज अणु जिनसे शक्कर बनती है, वे अपने रासायनिक स्वभाव को नहीं बदलते हैं। हालाँकि जब हम पानी में नमक को मिलाते हैं और जब उसमें से विद्युत धारा छोड़ी जाती है, तब नमक आयनों में विघटित होता है। NaCl से Na धन और Cl ऋण, तब रासायनिक परिवर्तन घटता है। इन दोनों उदाहरणों में सफेद रंग का ठोस पदार्थ साफ द्रव में घुल गया है। हम पानी को निकालकर आरंभिक पदार्थ को प्राप्त कर सकते हैं। हाँ, लेकिन इन दोनों की प्रक्रियाएँ भिन्न होंगी। सारांश।
हमने ये पढ़ा है कि वे परिवर्तन जिसमें अभिकारकों की भौतिक अवस्था में परिवर्तन आता है, पर उनके रासायनिक संरचना में कोई परिवर्तन नहीं आता है, उन परिवर्तनों को भौतिक परिवर्तन कहा जाता है। वो प्रक्रिया जिसमें किसी पदार्थ की रासायनिक संरचना बदल जाती है, उसे रासायनिक परिवर्तन कहा जाता है। रासायनिक परिवर्तन के कारण नया पदार्थ निर्माण होता है। रासायनिक परिवर्तन के साथ रासायनिक अभिक्रिया भी होती है। हमने ये पढ़ा है कि भौतिक और रासायनिक परिवर्तन में अंतर किस प्रकार बता सकते हैं। चुनौती। क्या आप निम्नलिखित प्रक्रियाओं को भौतिक और रासायनिक परिवर्तनों में विभाजित कर सकते हैं? तांबे की तार में से विद्युत धारा गुजरना, अंडों का ऑमलेट बनना, हवा के साथ संपर्क में आने पर काला पड़ जाना, गुब्बारे का फूटना, कागज़ के टुकड़े या करतने।